बस अगरवत्ति लगाने से धूपत्ति लगाने से दिया लगाने से पूजन पाट से पहले सबसे मूल है तुमारी भक्ति और जिस दिन तुमारे हिर्दाएं में भक्ति का संचार हो जाएगा अगरवत्ति और धूपत्ति की तो जरुवती नहीं पड़ेगी मेरा भोला नास् से उसको रिजाओ तो सरी तुम भाव से नहीं रिजाते हैं हम बेटे हैं बगवान को रिजाने का प्रयास कर रहे हैं एक लोटा पानी भी भर के लेगा है अब पानी भर के लेगा है तो मन में इत्ता हिंकार लेकर जा रहा है कि में मंदिर में रोज जाती हैं में पानी चड़ तुम में भी विठी होगी दो चार तो ऐसी बोलने वाले वह तो में जिन्दा हूं इसलिए घर चल रहा है जिस दिन मैं मर गई आटे डाल का भाव मालूम पड़ जाएगा तो जो ऐसा बोले नहीं तो उससे के दी जा अदा गंता मरी जा जा यह मर तुटा अदा गंता देखे चले की नी चले के अब इस आटे किस वात का फुला फिलो रहे की मीरा बाई के मन मैं अभिमान नहीं ता मीरा मैं कि पावा फैक निरमल मन सो मोही ओ stem पावा और मोही चल जिदर कपठ नभावा पहरे कितने कितने साधू संयासی तपस्वीуск साधक उपाशक तब करकर के मर गए साब ठीखो तो सरी सतियुक्स उठाओ ज्यापरतक में कितने संत कितने साध हु कितने संयासी कितने साधक माय एback specially अगनी जला कर अगनी जला कर करकर क्यों भगवान नहीं मिला उनको मिला क्या निन और अगर दो को चार का नाम उठालो प्रहलाद तब कर नहीं नहीं istically में घर सामने प्रगत हो गया चेबों निर्मल मन विन मेरा केलाशी सामने आकर खड़ा हो जाएगा बस केवल तुमारा भाव हम फिर कहते हैं मंदिर में जल चड़ाओ ना चड़ाओ तुमारी मरजी तुम भगवान को बेलपत्री चड़ाओ ना चड़ाओ तुमारी मरजी तुम भगवान को भोग लगाओ ना लगाओ तुमारी मरजी तुम भगवान को फूल चड़ाओ ना चड़ाओ तुमारी मरजी बस इतना सा निवेदन है कि मंदिर की चोखट के सामने से जब निकलो तो ये विश्वासरत कर निकलना की सामने तुमारा दादा पर दादा तुम